गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। Pragya School के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम 5th class to 7th class common topic reasoning का डायरेक्शन टेस्ट पढ़ रहे हैं, जिसका एक वीडियो हो चुका है। तो अभी तक हमने सिंपल क्वेश्चन पढ़े हैं, और जैसे एक आदमी इतनी दूर उधर जाता है, फिर लेफ्ट मुड़ता है, फिर इतना चलता है, फिर राइट मुड़ता है, फिर उस फाइनल पोजीशन में कहाँ पहुँचा, कितनी दूर है स्टार्टिंग पॉइंट से, इस तरह के क्वेश्चन हमने किए हैं। आज हम करेंगे, अ, चेंज, चेंजिंग ऑफ डायरेक्शन। आज क्वेश्चन पढ़ेंगे चेंजिंग the direction based question. ठीक है, डायरेक्शन चेंज कर दें। जैसे क्वेश्चन यहाँ पे है, क्वेश्चन ऐसा है, if south east, south east become north, ठीक है, बिकम नॉर्थ, ठीक है, एंड नॉर्थ ईस्ट क्या हो रहा है, वेस्ट हो रहा है, ठीक है, then what will be south become, तब जो है साउथ क्या हो जाएगा, मतलब साउथ कहाँ चला जाएगा, किस डायरेक्शन में चला जाएगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करें, पहले हम एक्चुअल पोजीशन देखें कि डायरेक्शन कौन सी किधर होती है। ये नॉर्थ होता है आपका, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट, और इनके बीच में आपकी ये आपका नॉर्थ ईस्ट, ये आपका नॉर्थ वेस्ट, ये आपका साउथ वेस्ट और ये आपका साउथ ईस्ट। ठीक है, अब देखिए क्या हुआ है, कहते हैं कि साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट जो है चेंज होके नॉर्थ की तरफ गया है। साउथ ईस्ट ये है, ये चेंज होके कहाँ पे गया है, नॉर्थ की तरफ। ये देखिए यहाँ से चल के ये यहाँ पे गया है। And north east, north east ये यहाँ से उठ के और कहाँ चला गया है, वेस्ट की तरफ चला गया है। तो हमें एक आइडिया मिला कि जो है, जो डायरेक्शन अपनी जगह को छोड़ के और वन, टू और थर्ड स्टेप पे जा रही है। ठीक है, देखिए यहाँ से चला, इसको क्रॉस किया, इसको क्रॉस किया और यहाँ पे आके, या फिर यूँ समझें 45, 45 और 45, मतलब 135 एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है प्रत्येक डायरेक्शन का। तो हम ऐसा ही करते हैं, हमें आइडिया तो मिला गया ना कि जो है कौन सी कहाँ चेंज हो रही है। नॉर्थ, सॉरी ये तो चेंज करने के बाद लिखेंगे हम, आ, ये लो। <clears throat> देखिए हम कहीं से लग जाएं, आ, जैसे साउथ ईस्ट घूम के कहाँ आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है साउथ ईस्ट, ठीक है। साउथ ईस्ट यहाँ पे था, यहाँ पे, और ये घूम के यहाँ पे आया है। तो हम क्या करें, अब इधर क्या रहेगा आपका, इससे आगे, इससे आगे आपका रहेगा ईस्ट, भाई ऐसे लगातार चलेंगे ना, फिर, फिर ये हो जाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट, फिर आस, आ, आस, आपका आएगा नॉर्थ, फिर आएगा नॉर्थ वेस्ट, फिर आपका यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट के बाद वेस्ट, इसके बाद आपका आएगा साउथ वेस्ट, और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा साउथ, ठीक है। क्या किया हमने, हमें ये आइडिया लग गया कि प्रत्येक जो है 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं। तो देखिए इसको हमने सबसे पहले यहाँ पे सेट किया, साउथ ईस्ट को यहाँ से उठा के यहाँ पे सेट किया, ठीक है। तो प्रत्येक जो है यहाँ ये वाला जो है इससे आगे यहाँ पे आएगा, ये वाला इससे आगे यहाँ पे आएगा, इससे आगे वाला यहाँ पे, ऐसे रोटेट हो रहे हैं ये 135 एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट हुई है प्रत्येक की। तो अब देखिए साउथ कहाँ गया, साउथ तो यहाँ पे आ गया, और ये कौन सी डायरेक्शन होती है एक्चुअल में, north east. So answer is north east, ठीक है। साउथ क्या हो गया है आपका, नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। देखिए इसी पे बेस्ड एक आध क्वेश्चन और देखिए आप। अब यहाँ पे एक कहता है a man is facing north west, एक आदमी जो है वो क्या कर रहा है, वो नॉर्थ ईस्ट की तरफ, इध-, इधर उसका फेस है, ठीक है, इधर फेस करके वो ऐसे खड़ा है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट की तरफ, man is facing north west, ये इ-, इ-, इधर फेस कर रहा है नॉर्थ वेस्ट, ओके। अब देखिए उसने क्या किया, सपोज हम यहाँ पे ये लाइन लगा लें, ये हमने डायरेक्शन वाली लाइन लगा ली, आदमी कहाँ खड़ा है, इधर फेस करके इधर, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट की तरफ। फिर क्या होता है, ही टर्न 90 डिग्री इन क्लॉकवाइज। अब देखिए यहाँ से इधर 90 डिग्री, तो ये, ये इतना तो 45, तो 45 और आगे यहाँ तक आएगा, मतलब ये कहाँ आ गया, अब इसका फेस इधर हो गया। और ये कौन सी डायरेक्शन होती है आपकी, नॉर्थ ईस्ट। एक स्टेप हुआ, कितना आया ये इधर 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री। इसके बाद आगे and then turn 135 in anti clock. अब यहाँ से उल्टा कितना 135, तो 135 मतलब 45, 45 एंड 45। तो यहाँ से चल के 135 यदि घूमेगा तो इधर उसका फेस हो गया वापस से, ठीक है। अब ये कौन सी डायरेक्शन होती है आपकी? वेस्ट। अब वो किस तरफ फेस कर रहा है? वेस्ट की तरफ, ठीक है। ये आपका 135 degree in anti clockwise direction, ठीक है। अब देखिए कल हमने क्वेश्चन किए थे, उसमें सिर्फ एक ही आदमी मूव कर रहा था। अब यहाँ पे सपोज दो आदमी हैं, क्वेश्चन ऐसा है, A and B start walking in opposite direction, ठीक है। अब देखिए हम अब इसने डायरेक्शन नहीं बताई, ए एंड बी, ये ए एंड बी इकट्ठे खड़े हैं, क्या करते हैं? Start walking in opposite direction, मतलब ए इधर चलता है, ठीक है, और बी इधर चलता है, अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे ये, ठीक है। ए वॉक्ड 5 किलोमीटर, सपोज ये ए है और ये 5 किलोमीटर मूव किया इसने, ये ए है, ठीक है, और ये बी जो है 6, तो इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लें, कितना? 6 किलोमीटर, ये आया है 6 किलोमीटर, ठीक है। अब देखिए आगे क्या कहते हैं, there, thereafter both turn their right and walk 2 kilometre, दोनों अपनी राइट की तरफ मुड़ते हैं। अब देखिए ये जो आदमी है इसका राइट इधर होगा और ये जो है इसका राइट होगा ऊपर की तरफ, समझ रहे हो, इसका राइट होगा इधर, और कितना चलेगा ये? 2 किलोमीटर, ओके। और ये इधर चलेगा ऊपर की तरफ, कितना? ये भी 2 किलोमीटर, ठीक है, ये 2 किलोमीटर हो गया, ठीक है। ये दोनों अब यहाँ पे पहुंच गए हैं। अगेन क्या कहता है, they turn to right again and walked 3 kilometre, वो दोनों फिर राइट मुड़ते हैं, दोनों के दोनों। अब देखिए ए का राइट किधर होगा? इधर, और बी का राइट किधर होगा? इधर। मैंने कहा ना जहां भी आप खड़े हो वहीं पे आप क्या कर लो, अपने आप को घड़ी का हैंड मानने, और घड़ी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमेशा राइट होती है उसकी। तो यहाँ पे सुई है तो वो इधर मुड़ेगी तो राइट होगी, और घड़ी की सुई इधर है तो वो इधर मुड़ेगी, वो राइट होगी, ठीक है। अब ये दोनों, ये इधर मुड़ता है कितना? 3 किलोमीटर, और ये भी कितना? 3 किलोमीटर, ठीक है। अब दोनों ये, ये यहाँ पे पहुंच गया बी और ए आपका यहाँ आ गया है, ठीक है। अब आगे Again turn to right and walked two kilometre. वो फिर से दोनों के दोनों राइट मुड़ते हैं। अब देखिए इसका राइट ऐसे है एरो, तो सुई तो नीचे आई घड़ी की, दो किलोमीटर। देखिए टू किलोमीटर यहाँ से लेकर इतना है तो ये भी पूरा यहाँ तक आके मिल जाएगा वापस से, ठीक है। अब भी आपका यहाँ आ गया है और इसका राइट इधर होगा और दो किलोमीटर चलेगा तो वापस से उसी रास्ते पे आ गया ये। अब ए यहाँ है, ठीक है। अब देखिए पूछा ये गया है कि how much distance apart they are from each other. अब वो दोनों एक दूसरे से कितनी डिस्टेंस पे हैं, तो ये बी है, बी की फाइनल पोजीशन है और ये आपकी ए की फाइनल पोजीशन है। अब ये डिस्टेंस कितनी है, अब देखिए ये यहाँ से कितनी दूर गया था, सिक्स, सिक्स में से वापस कितना आ गया, ये इतना, ये इतना कितना है, थ्री किलोमीटर के इक्वल। तो सिक्स में से थ्री इधर कैंसिल हो गया तो इधर कितना बच गया, थ्री किलोमीटर, ओके। और ए यहाँ से चल के फाइव किलोमीटर गया था, लेकिन यहाँ से यहाँ तक वापस कितना कवर किया, थ्री, तो थ्री ये भी थ्री है, ठीक है। डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर होती है, नॉर्थ साउथ वगैरह, ठीक है। तो ये एक दूसरे के पैरेलल लाइन हो गई और पैरेलल में जब बराबर चलेगा तो डिस्टेंस उतनी ही कवर होएगी। तो ये फाइव में से थ्री कैंसिल, यहाँ पे कितना बच गया, टू। तो A and B are, A and B are five kilometre apart from each other, ठीक है। तो ये इस तरह के क्वेश्चन आप कर सकते हैं। देखिए आगे और टाइप है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ऐसा है, अ, ये एक फिगर है आपके सामने। देखिए हम यहाँ पे डायरेक्शन के एरो लगा देते हैं, north south east west, okay. अब फोर पर्सन्स हैं जिनके नाम है ए, यहाँ पे डी है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे क्या है आपका सी, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि इस डायग्राम में A start crossing the field diagonally. Suppose ये एक फील्ड है, ठीक है, ये एक खेत है। अब डायगोनल इसके इधर है, ये और ये डायगोनल इसको सेंटर से ए यहाँ से चला, क्या कहा, A start crossing the field diagonally, A ने डायगनली चला, डायगनल तो ऐसे होगा इसका, ठीक है, यहाँ चल के मिड वे में after walking half the distance, देखो पूरी तो यहाँ तक होती लेकिन हाफ चला, मतलब वो सेंटर में आ गया। अब ए कहाँ पे आ गया, सेंटर में। अब इसके बाद क्या होता है, ही टर्न राइट। अब देखिए यहाँ पे कोई है तो उसका राइट किधर होगा, ऊपर की तरफ। He turn right walk some distance. अब देखिए यहाँ से अब मुड़ने के लिए जब कहेंगे ना तो हमेशा 90 डिग्री पे मुड़ेंगे हम, तो इससे ऊपर तो 45 का एंगल हुआ, 90 तो ऐसे ऐसे मुड़ा, वो इधर मुड़ा और कुछ डिस्टेंस चला, कुछ डिस्टेंस उसने कवर की, सपोज यहाँ तक पहुँचा वो, या फिर और आगे भी जा सकते हो आप, ठीक है। अब कितना चला ये तो इसने बताया नहीं, कुछ के लिए कहा है इन्हें, हम थोड़ा सा चले, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, एंड टर्न लेफ्ट, और देखिए लेफ्ट मुड़ा है, राइट होता तो ऊपर की तरफ, लेफ्ट नीचे की तरफ, ऐसे मुड़ गया। अब ये ए इधर आ गया, ठीक है, ए ऐसे चल रहा है अब, ठीक है। अब इसने क्या पूछा है, which direction is A facing now, A किस डायरेक्शन की तरफ फेस कर किया हुआ है, मतलब किस तरफ उसका मुंह है। तो देखिए ये जो डायरेक्शन है, ये, ये डायरेक्शन और ये डायरेक्शन तो एक ही है। मान लो सपोज हम यहीं पे चेक करें डायरेक्शन को, इस तरह से चेक करते हैं डायरेक्शन को, ठीक है। इधर है, इधर क्या होता है, ये आपका साउथ, ये आपका वेस्ट, तो कौन सी डायरेक्शन होगी, साउथ वेस्ट। ये डायरेक्शन आपकी कौन सी हुई, साउथ वेस्ट, ठीक है। चलो अब देखिए इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन और करते हैं। यहाँ पे मैं देखिए ये है आपका A D B C. Question कहता है from the original position given in the figure, ठीक है ये फिगर है, A and B move one arm length clockwise direction. कौन, ए और बी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो क्लॉकवाइज तो ऐसे होती है, ए और बी एक साइड कवर कर लेते हैं, मतलब ए आपका पहुंच के यहाँ पे आ गया, ठीक है, और बी आपका पहुंच के यहाँ पे आ गया, ठीक है।
एक बार अज्यूम करें ए और बी क्लॉकवाइज चल के, तो क्लॉकवाइज तो ऐसे होता है, तो ए इधर आ गया एक आर्म और बी यहाँ पे पहुंच गया। And then cross over the corner diagonally opposite to C and D. देखिए अब क्या करते हैं, ए और बी डायगोनली चलते हैं। अब ए इधर चलेगा डायगोनल की तरफ और बी इधर आएगा। तो देखिए बी यहाँ है, यहाँ से चल के कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे भी पहुँच जाएगा। और ए यहाँ से चल के कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ पे। ये ए हो गया और यहाँ पे आपका क्या हो गया, बी। समझ रहे हो आप, यहाँ तक की इनकी पोजीशन हो गई है। इसके बाद आगे कहता है C and D move one arm in anti clockwise. अब सी और डी, ये तो देखो क्लॉकवाइज चले थे ना ए और बी, तो ये एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं, मतलब डी यहाँ से पहुंच के कहाँ आएगा, यहाँ पे, और सी आएगा यहाँ पे। समझ रहे हो आप, anti clockwise and cross over the corner diagonally opposite. उसी तरह से सी आपका यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ आपका अब क्या हो गया, सी, ठीक है, और डी आपका यहाँ आ गया, ठीक है। अब ये सी और ये डी नहीं है, समझ में आ गया। अब जो पहले हमने लिख रखा था ये फिगर थी क्या, ए डी बी सी, कहता है कि ए डी बी सी अब बन के क्या हो गया है, ए डी बी सी। अब देखिए बन क्या गया, ए की जगह क्या आ गया सी, बी की जगह क्या आ गया डी, ए डी बी, और यहाँ पे क्या आ गया अब, नहीं डी की जगह आ गया बी और बी की जगह आ गया या बी, ठीक है, और बी की जगह क्या आ गया डी, और ये क्या हो गया आपका ए, ठीक है। देखो ये तो पहले की है ना, ये वाला, ये वाला, ये और ये, और जो पोजीशन चेंज होने के बाद कौन सा है आपका, ये और ये और ये और ये, ठीक है। तो A B A D B C change होके क्या बन गए, सी बी डी ए, ठीक है। इस तरह से ये डायरेक्शन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे। अच्छा, कई बार इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि एक आदमी, अ, ने फाइव लेफ्ट लिए, ठीक है, और सेवन राइट लिए, ठीक है, फिर उसने, अ, फिर उसने टू फिर लेफ्ट लिए और फिर थ्री राइट लिए, ठीक है। इस तरह से मान लो बहुत सारे दे देता है, ठीक है। तो कहता है कि अब उसका फेस किधर है, मान लो स्टार्टिंग पॉइंट उसने बता दिया कि वो ईस्ट की तरफ से चला था, ईस्ट की तरफ उसका मुंह था, फाइव लेफ्ट लिए, फिर फोर राइट लिए, फिर टू लेफ्ट लिए, फिर थ्री राइट लिए, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे कर पाएंगे, पहले आप लेफ्ट लेफ्ट को ऐड करें तो फाइव और टू सेवन, और राइट राइट ऐड करें तो ये हो जाएंगे आपके टेन, ये लेफ्ट हैं और ये आपके राइट हैं। तो देखिए एक लेफ्ट और राइट इक्वल नंबर में आप कैंसिल कर सकते हैं, एक लेफ्ट से एक राइट से, ठीक है। देखिए एक बार आदमी लेफ्ट मुड़े और फिर दोबारा से राइट मुड़े तो उसकी वही डायरेक्शन रह जाती है, ठीक है। एक लेफ्ट और एक राइट लेने से जिस, जिस, जिस डायरेक्शन में वो चल रहा था वापस से उसी डायरेक्शन में चलना शुरू कर देगा, ठीक है। देख लो यहाँ इधर से चल रहा था एक आदमी, उसने एक लेफ्ट लिया और फिर राइट लिया, तो एक लेफ्ट से एक राइट कैंसिल होके उसी डायरेक्शन में वो चल रहा था जैसे, जैसे इस डायरेक्शन में चल रहा था। तो टेन यहाँ पे देखिए टेन राइट है, सेवन लेफ्ट है, तो सेवन लेफ्ट से सेवन राइट तो कैंसिल, सेवन राइट तो कैंसिल, थ्री राइट बचते हैं, ठीक है, थ्री राइट। अब देखिए ऐसे चल रहा था ईस्ट की तरफ, राइट लिया उसने ऐसे आ गया, फिर राइट लिया ऐसे, ऐसे हो गया, और फिर राइट ऐसे, तो ये, ये किस कौन सी डायरेक्शन में हो गया इसका फेस अब नॉर्थ की तरफ, ठीक है। और एक बात और, सीधा ही कह दे कि twenty five left, twenty five left लिए एक आदमी ने, और यदि वो ईस्ट की तरफ से चल रहा था, ईस्ट की तरफ से स्टार्ट किया था उसने, और ट्वेंटी फाइव लेफ्ट लेने के बाद अब उसका फेस किधर है, तो कैसे करेंगे, फोर के मल्टीपल में, फोर के मल्टीपल में चाहे लेफ्ट हो चाहे राइट हो कैंसिल हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए एक आदमी ऐसे चल रहा है ईस्ट की तरफ, एक ऐसे चल रहा है, एक लेफ्ट लिया, ये एक राइट लिया सपोज, फिर राइट लिया टू, फिर राइट लिया थ्री, फिर राइट लिया, तो मतलब वहीं से जैसे पहले चल रहा था वहीं पे आ गया। तो फोर के टेबल के आप उसको कैंसिल कर दें तो ट्वेंटी फोर तक वही डायरेक्शन रहेगी। इसके बाद एक लेफ्ट बचता है, तो ईस्ट से हम लेफ्ट लेंगे, ईस्ट से हम लेफ्ट लेंगे ऊपर की तरफ, तो कौन सी डायरेक्शन हो जाएगी आपकी, नॉर्थ, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आप इसमें कर सकते हैं। होमवर्क आपको मिलेगा गूगल क्लासरूम में। सो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.